Good morning student, welcome to Mayank Mathmania YouTube channel. I hope you are doing well. Today we will discuss class 6 chapter 3 playing with number in which we will discuss firstly factor. Factor क्या है इसको समझने के लिए सबसे पहले एग्जाम्पल देखते हैं। ये आपके सामने 24 रसगुल्ले हैं। आप एक पर्सन हैं, ठीक है। ये देखिए पर्सन मैंने बना दिया, इसकी टांग है, इसके हाथ है, ठीक है। ये एक पर्सन है और इसने जाके क्या किया, 24 के 24 रसगुल्ले ले लिया। कितने पर्सन? एक, ठीक है। तो यानी एक पर्सन को 24 रसगुल्ले मिल गए। अब ये कर क्या रहा है, he wants to equally distribute it among six children. कितने चिल्ड्रन में बांट रहा है, डिवाइड कितने में कर रहा है, डिस्ट्रीब्यूट, तो कहोगे सिक्स। अब हमको ये बताइए, अगर 24 थे आपके पास, सिक्स लोगों में डिवाइड करना है तो सबको कितना कितना आएगा, तो सिक्स वन जा सिक्स फोर जा, यानी फोर फोर रसगुल्ले सिक्स पर्सन को मिल जाएगा, ठीक है। तो अब आप समझ गए हैं आगे मैं क्या कह रहा हूँ, फिर से समझिए। Now what if two more children come to his place, अगर दो चिल्ड्रन और बढ़ जाएं, ठीक है। तो अब आप बताइए सिक्स थे, टू बढ़ गए, एट हो गए, तब ट्वेंटी फोर को अगर एट से डिवाइड करें तो अब सबको कितने रसगुल्ले मिलेंगे, थ्री और थ्री, ठीक है। अब आगे आते हैं, इसी तरह कुछ और काम करते हैं कि suppose four children visit his place at the same time, can he distribute twenty four muffin muffin equally among all children. तो यहाँ मफिन की जगह मैंने रसगुल्ले कर लिया है। तो अब आप समझ रहे हैं, आठ हो गए थे, आठ से फिर मैंने चार और बढ़ा दिया, यानी फोर और पर्सन बढ़े, तो टोटल पर्सन कितने हो गए, total number of person is twelve. तो यहाँ ट्वेल्व हो गया। अब यहाँ पर आप देख रहे हो कि अगर ट्वेंटी फोर रसगुल्ले हैं, उसमें से आपके पास ट्वेल्व पर्सन हैं, तो इसको अगर मैं डिवाइड करूँगा तो सब लोग कितना गांठ करेंगे, तो आप कहेंगे टू एंड टू। तो आप यहाँ से इतने एग्जाम्पल देखने के बाद क्या पा रहे हो कि two, three, four, six, eight and twelve are exact divisor of twenty four, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर के ये क्या है, एग्जैक्ट डिविजर है, ठीक है। और यही जो एग्जैक्ट डिविजर ही हैं वो क्या है, फैक्टर हैं, किसके, ट्वेंटी फोर के। तो समझ में आई बात, समझ गए। तो यहाँ पर डेफिनेशन आपको आज लिखनी है फैक्टर की, वो तो केवल समझने के लिए था, आपको अभी क्या लिखनी है, फैक्टर की डेफिनेशन। तो a factor of a number is defined as the number which is an exact divisor of that number. जो किसी नंबर का एग्जैक्ट डिविजर होता है वही उस नंबर का क्या होता है, फैक्टर होता है। जैसे मैं कह दूं ट्वेल्व के फैक्टर बताइए, तो ट्वेल्व के फैक्टर बेटा वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, सिक्स होगा और आफ्टर ऑल ट्वेल्व ही होगा। ठीक है, तो मैं ये कह सकता हूँ कि ट्वेल्व के जो डिविजर हैं ये सभी हैं। क्यों हैं? क्योंकि ये एग्जैक्ट ट्वेल्व को डिवाइड कर रहे हैं, कोई भी रिमाइंडर डिवाइड करने के बाद नहीं मिल रहा है। ठीक है, अब आइए आगे कुछ फैक्ट जानते हैं। फैक्ट आपको नोट करना है। ठीक है बेटा, इस फैक्ट को आपको नोट करना है। The number one and the number itself are always factor of that number. मतलब जैसे मैंने कहा कि ट्वेल्व, तो ट्वेल्व का एक तो ये फैक्टर हो गया वन और एक ट्वेल्व, तो ये दोनों तो निश्चित है। कोई भी नंबर, मैंने थ्री लिया तो थ्री का फैक्टर वन हो गया और खुद थ्री। अब आगे होता है या नहीं होता है फैक्टर वो डिपेंड करेगा नंबर पे। ठीक है, फिर आते हैं दूसरा फैक्ट पढ़ लेते हैं। दूसरे फैक्ट में कह रहा है every factor is less than or equal to the given number. जो प्रत्येक फैक्टर होता है वो या तो उस नंबर के इक्वल हो सकता है या तो उससे कम होगा। जैसे मैंने कहा ट्वेल्व के फैक्टर वन टू थ्री, ठीक है, और फोर सिक्स ट्वेल्व। ठीक है, तो अब आप देख रहे हैं या तो ट्वेल्व के इक्वल है बेटा ये, या जितने भी फैक्टर हैं ये ट्वेल्व से क्या हैं, लेस देन है, छोटे हैं। ठीक है, अच्छे समझ रहे हो ना, वेरी गुड। फिर आते हैं, बात करते हैं every factor of number divide the given number exactly. जितने भी फैक्टर होते हैं हंड्रेड परसेंट पूरी तरह से डिवाइड करेंगे। मतलब जब आप किसी को इतने टाइम्स ले जाते हो, जैसे ट्वेल्व है तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, अब यहाँ क्या बच रहा, कुछ भी नहीं, नथिंग। तो यहाँ पर पूरी तरह से डिवाइड हो जाना, एग्जैक्टली डिवाइड हो जाना चाहिए। ठीक है बेटा, फिर आइए आगे, the number of factors of a given number are finite. अब ये सबसे बड़ी बात होती है, जब आप फैक्टर निकाल रहे हो तो ये एक निश्चित दायरे में होता है। जैसे आपने देखा ट्वेल्व के फैक्टर वन हुआ, टू हुआ, थ्री हुआ, फोर हुआ, सिक्स हुआ और उसके बाद ट्वेल्व हुआ, तो ये निश्चित है कि एक दो तीन चार पाँच छः, यानी टोटल नंबर ऑफ जो फैक्टर हैं ट्वेल्व के वो सिक्स हैं। ठीक है, लेकिन आगे मैं पढ़ाऊँगा मल्टीपल, तो मल्टीपल बेटा इनफाइनाइट होते हैं। इनफाइनाइट का मतलब आप गिनते चले जाओ, ख़त्म नहीं होगा। ठीक है, लेकिन फाइनाइट में बेटा ख़त्म हो जाएगा। जैसे यहाँ पर आपने देखा सिक्स केवल फैक्टर है तो ये फाइनाइट है। ठीक है बेटा, समझ गए ना। अब यहाँ पर आगे जो है ये पॉइंट आपको लिख लेने हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही, इसके आगे मैं कल बताऊंगा। तब तक के लिए थैंक यू. अच्छे से पढ़िए, नोट्स बना के पिक भेजिए। धन्यवाद।